हेलो स्टूडेंट वालकम तुमार यूटूब चैनल एक्सिलेंट सिक्सिस ग्रूप तो स्टूडेंट आज हम डिसक्स करेंगे क्लास 10 में चप्टर 13 सर्फस एरिया और वॉल्म को है इंपोर्टन कोशेंट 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 नमबर 67 में दरखा है due to sudden flood some welfare association jointly requested to the government to get 110 fix immediately and offer to contribute 50% of the cost यानि कि अचानक बाड़ा आने के वज़ा से कोई welfare association है जिन्होंने government से request किया है कि वो 110 immediately लगाए और उन्हों offer दिया है government को कि उसका जो भी खर्चायागा उसका 50% हम pay करेंगे if the lower part of each tent is of the form of a cylindrical diameter यानि कि जो tent लगाए गये हैं उनका नीचे का जो portion है वो cylindrical है जिसका हमें diameter दे रखा कि इतना 4.2 meter जब भी diameter दिया जाए divide कर तो 2 से ताकि उसकी radius निकल गया जाए तो देखो ये conical part and cylindrical part दोनों joint है तो दोनों की radius उसे में होगी हमें 4.2 दे रखा तो divide by 2 कर देंगे तो ये मेरे निकल गया जागा 2.1 meter and height हमें दे रखे 4 meter जो cylindrical portion इसकी height है 4 meter फिर आगे हमें बोला गया है with the conical upper part of the same diameter जो conical part उसका भी diameter same है तो येनिकी radius भी क्या होगी same होगी क्योंकि दोनों joint है but the height 2.8 meter जो हमारा conical part है इसकी जो height है जिसको मैंने small h से दिखा है 2.8 meter और जो cylindrical height है उसको मैंने capital h से दिखा है यहां पे and canvas used cost 100 rupees per meter square अब इसको बनाने में जो canvas आएगा उसका खर्चा है 1 meter square का 100 rupees find the amount of the association will have to pay तो association कितना amount pay करेगा वो हमें बताना है what value of the shown in this or by these association इस association में इसमें किसीज की value गो शो किया गया है देखो basically हमारा जो tend बनाया गया है वो कुछ इस तरह किसे बनाया गया है यह हमारा cylindrical portion है और यह हमारा conical portion है जो canvas use होगा वो कहां पे होगा जो white color का portion आपको नजरा आ रहा है यहाँ पे use होगा canvas और जो red color का portion आजरा रहा है यहाँ पे होगा इसे कहते है curved surface area of cone और इसे कहते है curved surface area of cylinder जिसका formula होता है 2 pi rach इसका formula होता है pi rl L होती है इसकी slant height जो किस तरीके से दी जाती है इस side को गहते हैं L ठीक है यह हमने find करने पड़ेगी इससे हमें क्या जाएगा जो canvas में जो tent बनाने में canvas use होगा उसका area निकल क्या जाएगा उस area को multiply करेंगे 100 से क्योंगी 1 meter आता है 100 rupees का इससे हमारा total खर्चा आजाएगा welfare वाले करीबन इसका 50% ही pay कर रहे हैं तो जितना total खर्चा आएगा उसका 50% निकाल देंगे ताकि welfare का जो खर्चा निकल गया आगा वो में पता लग जाएगा तो हमारा जो tent है यहां मैं इसका solution करना शुरू कर रहा हूँ tent हमारा दो चीजों से मिल के बना है पहला cone दूसरा cylinder अब cone की हमें slant height यह तो निकालने पड़ेगी but height जो है वो 2.8 meter है but radius 2.1 meter होगी क्योंकि इसका diameter कितना था 4.2 तो radius कितनी होगी 2.1 meter अब इसी तरह के cylindrical part है इसकी height कितनी है 4 meter radius तो सेम ही होगी 2.1 meter क्योंकि दोनों दूसरे साथ के joint है तो first of all we find height of a cone slant height of a cone तो select height का formula होता हमारा h square plus r square अब इसकी height कितनी है 2.8 इसका square radius कितनी है 2.1 इसका whole square ठीक अब 2.8 को 2.8 से multiply करेंगे तो यह आगा 7.84 2.1 को 2.1 से multiply करेंगे तो यह आगा 4.41 दोनों को add किया कितना है 12.25 अब इसका android निकालेंगे तो मेरे निकल के आजागा 3.5 meter यह इसकी slant height होगी अब यह android कैसे निकाला है इसके उपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखे कि how to find a square root जिसका link में डिस्क्रिप्शन में दे दूँआ आप उसे वीडियो को देख लेना ताकि आपको समझ में आजे के रणरूट कैसे निकाला है ठीक है अगर मैं बताओंगा तो इसमें वीडियो काफी लेन ते बढ़ जाएगी हमारे L आगी L आने के बाद अब इसके निकालते हैं area of canvas ठीक तो यहां लिखा मैंने area of canvas अब यह दो चीजों से मिलके बना है पहला cone area sorry, curved surface area of cone प्लस curved surface area of cylinder अब इसका formula पाई यारल होता है इसका formula टू पाई आर होता है तो इन दोन में जो common part आ रहा है वो common निकाल लो पाई यार कॉमन आ रहा है यहां बच गया L यहां बच गया 2H अब यह जो part का solution है यह हम अगले पेश पे कर लेते हैं तो जो नीचे वाले part का solution हम यहां करते हैं पाई की वाजियो में given नहीं है तो 22 बटा साथ यूज करेंगे radius हमें question में given है 2.1 यह लिए लिए मैंने 2.1 और L जो हमने अब यह भी निकाल लिए कितने 3.5 plus 2 into height height किसकी है यह cylindrical part की क्योंकि यह जो था मेरा हम capital अच यूज करेंगे ठीक तो यह वाला जो part था हमारा cylinder का था तो इसमें height capital वाली यूज करेंगे क्योंकि हमें इसकी height चाहिए इसकी नहीं चाहिए क्योंकि यह cone है cone वाले में cone की height यूज होगी cylinder वाले में cylinder की height यूज होगी तो यहाँ पे capital अच होगा मेरा ठीक है जो कि हमें कितना दे रखा था है यहाँ पे 4 meter तो यहाँ पे use करूंगो मैं 4 meter clear है अब यहाँ पे देखो 7,3,21 पहले decimal लगा लो divide दे दिया point 3 को से multiply आगे 6.6 3.5 4 to the 8 6.6 बीच में दोनों के किसका sign है प्लस का दोनों को जोड लेंगे 8 और 3 11.5 दोनों भी जो multiply का sign है इन दोनों को multiply कर लेंगे multiply करने पे आगे हमारा 75.9 meter square यह एक tent का इरिया निकल गया आया है हमें इसके जैसे 100 tent का इरिया निकालना है तो है लेकता हूँ हमें total area of canvas 100 tens ठीक है 100 का कितना हो जाएगा 100 multiply 75.9 2 0 है तो हमारे decimal दोनमबर इदर जाएगा एक 0 और माल लेते हैं तो हो जाएगा 75 और 2 0 इदर जाएगे तो 7590 meter square यह हमारा total area आ गया rate दे रखा में canvas का rate of canvas वह हमें दे रखा है यहां पर 100 रुपी per meter square 100 रुपी per meter square तो total खर्चा कितना हो जाएगा total cost of canvas तो 7590 को multiply कर देंगे 100 के साथ तो हो जाएगा 200 रुपी छे लगा दी यह हमारा total खर्चा होगा canvas के उपर यहां पर बोला आप पूछा गया था कि association वाले welfare association वाले कितना amount पे करेंगी तो वो 50% पे करेंगे तो इस amount का 50% यहां पर निकाल देंगे तो आप लिखता हूं में amount to be paid by association ठीक है 50% है परसंटेज अड़ेगा नीचे 100 आजाएगा multiply करेंगे 7,59,000 से तो दोजर में cancel हो जाएगी इसके साथ multiply करेंगे तो यह आजाएगा 3,79,500 रुपीज यह मेरा total welfare association के थूँ पे किया गया amount होगा 3,79,000 फिर इसमें यह पूछा था किसमें किस value को दिखाया गया है तो इसमें यह दिखाया गया है कि society की हमें care करने चाहिए उनका भाला करना चाहिए अगर वो मुसीबत में होतो इसका मैं solution आपे mention कर देता हूँ इसका solution में मैंने आप mention कर दिया care for the society values shown by the welfare association ठीक है उमीद करता हूँ student आपको question समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें share करें comment करें और इस channel को जुरू subscribe कर लें बल तक लिए वीडियो में okay bye bye thank you